दोस्तों, जीवन में कभी घमंड नहीं करना चाहिए। दर्प क्यों, घमंड कैसा? सिकंदर जब भारत आया तो एक फकीर से मिलने गया। सिकंदर अपनी अकड़ में था, जीतता चला जा रहा था, हार उसने जानी ही नहीं थी। उसके जैसा विजेता कोई नहीं, तभी तो महान कहा जाता था। लेकिन उस फकीर ने उसको ऐसे देखा जैसे कोई दरोगा चोर को देखता हो। सिकंदर थोड़ा तिलमिलाया, उसने कहा, ऐसे क्या देखते हो, मैं हूँ सिकंदर महान। फकीर ने कहा, किस बात से तू महान है? सिकंदर ने कहा, सारी दुनिया जीत चुका हूँ। फकीर ने कहा, एक बात सुन, तू मरुस्थल में खो जाए, रास्ता भटक जाए, प्यास लगे तुझे और मैं अपना यह लोटा भर पानी भरकर तेरे सामने आ जाऊँ, तू गिड़गिड़ाए कि मुझे पानी दे दो और मैं कहूँ कि क्या देगा पानी के बदले में, तो तू बोल ज़्यादा से ज़्यादा कितना दे सकेगा। सिकंदर ने कहा, अगर ऐसी हालत है कि मरुस्थल में मैं मर रहा हूँ, पानी के लिए तड़प रहा हूँ, तो अपना आधा राज दे दूँगा। लेकिन फकीर ने कहा, इनकार में सिर हिलाते हुए कहा, आधे में नहीं बेचता, तूने समझा ही क्या, मैं बेच दूँगा इतने सस्ते में, ऐसा मौका छोड़ूँगा। कुछ आगे बढ़, लेना ही हो तो हिम्मत कर, कंजूसी क्या कर रहा है। सिकंदर ने कहा, अगर ऐसी ही स्थिति आ जाए अपना पूरा राज दे सकता हूँ। तब फकीर ने कहा, तो बस हो गया मतलब हल, मेरे लोटे भर पानी की कीमत है तेरे राज्य की, तो मेरा लोटा तेरे राज्य से कुछ छोटा नहीं है, तो तू क्यों अकड़ा हुआ है, एक लोटे पानी में बिक जाएगा तेरा सारा जीता हुआ राज्य। और मैं तुझसे कहता हूँ, जब मौत द्वार पर दस्तक देगी तो पूरा राज्य भी दे देगा, तब भी एक क्षण नहीं पा सकेगा। और यही हुआ, सिकंदर जब भारत से वापस जा रहा था तो रास्ते में मर गया। मरते समय अपने घर से महज चौबीस घंटे दूर था। अपनी माँ से वादा करके आया था कि कुछ भी हो जाए लौट कर आऊँगा और सारी दुनिया तेरे चरणों में चढ़ा दूँगा। उस समय उसने अपने वैद्यों से कहा, कुछ भी करो चौबीस घंटे के लिए बचा लो। उन्होंने असमर्थता जताई तो सिकंदर हंसने लगा। उसे फकीर की बात याद आई, कहने लगा, ठीक ही कहा था फकीर ने, आज पूरा राज देकर भी चौबीस घंटे नहीं खरीद सकता तो क्या कमाया, यह ज़िंदगी पानी में गई। पानी पर ही रेखा खींचता रहा। तो यह बहुत ही ज्ञानवर्धक कहानी है, ये अधिक से अधिक व्हाट्सएप पर शेयर करें।